सादर प्रणाम, आपके अपने चेनल इंफोनी कॉर्णर में मैं मिर्जा चौधी, एक बार फिर आप सदी का स्वागत आवा मवी नंदन करती हूँ आज के वीडियो में जो हम क्रम शुरू करने जा रहे हैं, वो हम शुरू करेंगे रीजनिंग का, क्योंकि कुछ पोडिशन हमने वे नारिक से समबंदित बढ़ा था, तो रीजनिंग वाले पार्ट को ही कंटीन्यू करते हैं, और हम जो अभी दुबारा अपने वीडियो अप रिक्षा होती है, तो कैलेंडर से समबंदी प्रशन उसमें अक्सर पूछे ही जाते हैं, देखें कैलेंडर समझने से पहले यह जानना जरूरी है कि कुछ इयर्स को मेंशन किया जाता है, जैसे कुछ शब्दावली है, यानि कि टर्मीनोलोजी है, उसकी बात करें, तो सबस बात करेंगे लीप वर्ष की, यानि कि लीप एयर किसको कहा जाता है, फिलाली कुछ बेसिक्स चीजे हैं, जिनको शुरूआत में डिसकस कर रहे हैं, देखें, सौर वर्ष, यानि कि सोलर एयर का मतलब यह होता है, जो पृथवी होती है, वो प्रिषवी अपनी जो उसकी ए एक्सस पर एक चक्कर जब पूरा लगाती है क्योंकि हम जानते हैं पृत्वी ऐसे भी रोटेशन करती है और प्लस जो क्या करती है इस तरीके से भी एक्सस पर मूव करती है तो जो पूरा वो एक चक्कर लगाती है वो पूरा एक चक्कर लगाने में पृत्वी को लगता है ए एक दिन ठीक है तो यह एक दिन और प्रिथवी के द्वारा सूरे का जो पूरा एक चक्कर लगाया जाता है यानि यह यह सूरे है यहां पर मान लिजी यह सूरे है यह प्रिथवी क्या कर रही है सूरे का चक्कर लगा रही है ठीक है तो प्रिथवी एक तो क्या कर रही है अप इस पे करती है, वेस्ट टू इस्ट रोटेशन होता है, यानि कि पश्चिम से पूरब की और उसका रोटेशन होता है, अब ये जो रोटेशन हो रहा है, ये रोटेशन डिपेंड करता है एक दिन को, यानि कि एक दिन में वो क्या करती है, अपनी एक्सेस पे मूव करती है, सा solar year कितने दिन का होता है 365 दिन का होता है लेकिन अगर जनरल हम बात करें टेकनिकली बात करें यह तो कहने की में होता है कि solar year कितने का होता है 365 दिन का लेकिन solar year equals हम कह सकते हैं यहां लिख देते हैं एक सौर वर्ष यानि कि एक सोलर इयर बराबर क्या होता है 365 दिन हो गए लेकिन इन 365 दिन के पूरा होने में ही चक्कर नहीं लगता पृत्वी का पृत्वी क्या करती है कि जो टाइम होता है वो पूरे 24 गंटे नहीं लेती है कुछ कम गंटे लेती है तो solar year में क्या आते हैं? 365 दिन आते हैं, 5 घंटे आते हैं, 48 मिनट आते हैं, अगर बिल्कुल technical point of view से अगर हम इसको देखें, और 47 सही 1 बटा 2 सेकेंड का टाइम लगता है, और इसको अगर technically divide कर दें, बिल्कुल point to point, ये लगता है, इतने दिन का समय एक solar year को complete करने में, ठीक है, यानि कि पूरा एक चक्कर लगाने में, लेकिन साधारन वर्ष में हम क्या बोलते हैं, उसको 365 दिन ही बोलते हैं, हम बटनी सुवीधा के अनुसार calendar को generally क्या मान लेते हैं, 365 दिन का मान लेते हैं, ठीक है, तो जिसमें हम तिन 365 मानते हैं, वो तो हमारा general year हो गया, लेक उसको क्या कर लिया जाता है, एक पूरे 24 घंटे के रूप में एड कर लिया जाता है, और जो लीप एयर होता है, उसमें ये एक दिन, यानि कि ये एक्स्ट्रा 24 घंटे क्या हो जाते हैं, एड हो जाते हैं, इन 24 घंटों को एड कर लेते हैं, तो लीप एयर कितना होता है, 366 6 days का leap year यहाँ पर हो जाता है यानि कि एक जो leap year है एक साधारण जो यानि कि जो simple year है उसमें इतने days extra थे leap year में उसको add कर देते हैं और जब ये leap year में add हो जाता है तो सौर वर्ष से ये दिन के इतना चोटा हो जाएगा तो इससे क्या हो जाएगा कि जो leap year हट चोटे साल में एक दिन की रूप में addition इसमें हो जाता है यानि कि एक दिन उसमें क्या हो जाता है बढ़े जाता है ये तो तीखी ए बात एक term यहाँ पर आता है कि शताबदी वर्ष किसको कहा जाता है देखिए शताबदी वर्ष जो होता है यानि कि सौ वर्षों क एक शतापती होता है, ठीक है, तो हर चार साल के बाद क्या आता है, एक लीपियर आता है, ठीक है, यह तो हम जानते ही है, क्योंकि हर चार साल के बाद, वो उसको एड़ कर दिया जाता है, क्योंकि 6 मिनिट का जो टाइम लेती है, तो एक साल में जो 6 मिनिट का एक्स्ट्रा है, 365 days है और 6 minutes है यहाँ पर तो यहाँ पर 6 गंटे हैं यहाँ पर वो चार साल में क्या हो जाते हैं दिन में convert हो जाते हैं यानि कि 24 गंटे में convert हो जाते हैं और उन 24 गंटे को ली पियर में जोड़ दिया जाता है एक दिन के रूप में ओके शताती वर्ष सौ वर्ष का होता ही है तो यहाँ पर क्या होता है जो सौ अगर बात करें कि अगर मान लीजिए हमने 400 वर्षों का ले लिया यहाँ पर एक मोटा मोटा आपिर हम ले लेते हैं कि अगर 400 वर्षों का अगर हम लेते हैं तो उसमें सौ लीप वर्षों में से तीन ल कितने leap year आते हैं इसकी गर्णा करना ठीक है हर चार साल बाद के बाद यारी कि हर चौथा साल क्या होता है लीप year होता है अब एक प्रशनी आप पते कि क्या आता है कि अगर हमें leap year जानना है कि कौन सा वर्ष leap year है तो ये जानने के लिए सीधा सा तरीका है जो भी सन हो मान वर्ष 2011 है इसको हम 4 से divide करें अगर ये 4 से पूरा divide नहीं होता है जैसे 4 पंजे 20 हो गया 4 दोनी 8 हो गया लेगिन यहां पर क्या हो रहा है 6 पच जा रहा है तो यहां 6 नहीं मचना चाहिए अगर 6 पच जा रहा है इसका मतलब वो वर्ष कैसा है साधरन year है जनरल year है ठीक है अ चार से हम divide करते हैं तो 4 पंजे 20 और 4 चक सूला ये 4 से पूरा divide हो जा रहा है तो जो वर्ष 4 से पूरा divide हो जाएगा वो हमारा क्या होगा लीप year होगा ठीक है अब बात आती है कि एक तवम आता है बार-बार की विशन दिन किनको कहा जाता है देखे विशन दिन वो दिन होत होते हैं साथ दिन होते हैं ठीक मंडे हो गया यानि कि सोमवार ट्यूस्टे हो गया वेडनस डे हो गया थर्स्टे हो गया फ्राइडे हो गया सेटर्टे हो गया और संडे हो गया सेवन इयर होते हैं सोमवार मंगलवार बुधवार ब्रस्वतिवार शुकरवार शनीवार और र वीगाद, ये साथ दिन मिलके क्या बनाते हैं? एक सपताह बनाते हैं. ठीए, अब ये सपताह बनाते हैं, इसमें अब एक टाम आता है कि विशम दिन की नहीं कहा जाता है. ओस विशम दिन को समझने के लिए मान लेजये हमने इनको numbering कर दी है, हमने कहा ले ले 25 अगस्त 1994 है उसको मंडे है ठीक है हमें क्या बताना है कि अब आप ये बताईए कि 25 अगस्त 1995 को कौन सा दिन होगा ठीक है साथ दिन होते हैं यह हमें पता है और एक महीने में लगभग कितने सप्ताहा आते हैं चार सप्ताहा आते हैं यह भी हमें पता है ठीक है और एक महीने में जब चार सप्ताहा आते हैं तो एक साल में लगभग कितने दिन आते हैं हमारे 52 अब बात करें चलिए वो भी छोड़िए हमने कहा कि अगर हमें एक वर्ष दिया हुआ है और उस वर्ष के अनुसार हमें किसी दूसरे वर्ष की दिन बताना है तो देखिए जनरल ही क्या होता है जो हमारा इयर स्टार्ट होता है वो एक जनवरी से स्टार्ट होता है और वो हमारा समाप्त होता है 31 दिसंबर तक ठीक है अब ये एक जनवरी से जो स्टार्ट हो रहा है और 31 दिसंबर तक जो चल रहा है इसी को हम कहते है 365 days का जो हमारा year है वो हो गया ठीक अब लेकिन प्रशन पूछा था कि 25 अगस्त 1994 को मंडे है तो 25 अगस्त 1995 को क्या होगा देखे 25 अगस्त से 25 अगस्त तक लगा लीजे पहले तो दोनों ही लीपियर नहीं है ठीक है अब 25 अग अगस्त 95 अगस्त तक लगा लीजे तो तो टोटल कितने डेज हो गए 365 डेज हो गए इसको हम क्या करते हैं साथ से भाग दे देते हैं साथ पंजे 35 ठीक है साथ दुनी 14 कितना बचा एक यह जो एक बचा है यानि कि भाग करने के बाद जितना यहां पर रिमेंडर रहता है व तो 25 अगस्त 95 को क्या होगा कितना दिन बचा एक दिन बचा विशम दिन बचा अब इस विशम दिन में हम क्या काम कर लेंगे जो यहां पर है जो दिन पूछा है उसको हम शुन्ने मान लेते हैं 1,2,3,4,5 और 6 इसको नाम कर देते हैं विशम दिन कितना बचा एक तो एक तो यानि कि 25 अगस्त 1995 को क्या होगा Tuesday मंगलवार होगा ठीक है एक और प्रश्म निकालने इसमें से संबंधित कि हमें दिन निकालना है अभी तो ये एक वर्ष का गैप था एक और कोश्चन अगर चेंज करतें मान लीजे 5 ऑक्टूबर 2014 को संडे ठीक है तो हमें क्या बताना है 5 ऑक्टूबर 2017 को कौन सा दिन होगा देखे जो भी अभी हम गैप हो गया है यानि कि 15, 16, 17, 3 आफटर 3 एर की गैपिंग पे हमें डे बताना है पहले तो हमें देखना पड़ेगा कि इनके बीच में कोई लीप एर तो नहीं है ठीक है अब इनके बीच मे अब हमने एक रेंडमली सॉल्फ किया था तो 2016 है वो लीप एर आ रहा है नहीं तो आप उसमें चार से भाग कर देंके देख लीजे जो पूरा-पूरा कट जाता है वो लीप एर हो जाता है पहले तो डेज काउंट कर लें तीन साल यहां पर दिया हुआ है तो एक साल में कित किया तूबर 2017 को कौन सा दिन होगा इसको हम साथ से डिवाइट करने साथ से इसलिए लिδ करने तो सब्धा में ते रहा है और हमें दिन ही बताना है जब आम इसको इससे डिवाइड करते हैं पूरा ूपन करके डिवाइड कर देते हैं 10 95 दिया है आपर साथ एकम साथ 39 साथ पंजे 35 साथ पंजे 35 चार बचा ये 5 साथ चिक 42 और टोटल कितना बचता है यहां 3 ये जो 3 बचा है ये हमारे क्या है विशम दिन है ठीक फिर हमें कहा कि यहां रफली लिख लेते हैं चलिए संडे, मंडे, टूजडे, वेडनेस डे, थर्सडे, फ्राइडे, सैटर्डे ठीक है संडे इधर लिख देना था चलिए कोई बात नहीं यहां संडे दिया हुआ है हमने इसको 0 मान लिया हो गया अब इसके बाद 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ये हो गया कितना होना चाहिए तीन दिन बचे है यानि कि क्या होना चाहिए तीन किसके नीचे आ रहा है वेडनेस डे के नीचे वेडनेस डे होना चाहिए लेकिन कि आंसर वेडनेस डे नहीं है क्यों नहीं है वेडनेस डे तब निकला जब वो साधारन वर्ष था ठीक यानि कि क्या हो जाएगा ब्रस्पतिवार तो यह Thursday क्या होगा correct answer होगा यानि पाच अक्टूबर 2017 को क्या होगा Thursday होगा तो इस तरीके से हम क्या कर सकते हैं किसी भी वर्ष का हम दिन दिया हुआ होगा तो हम जो भी वर्ष हम से पूछा गया होगा हम उसका यहां पर दिन निकाल सकते हैं जैसे एक और चीज यहां पर एड करें कई बार जो अंतर दिया होता है वर्षों में 400-400 साल का 200-300 साल का अंतर दिया होता है तो देखें एक छोटा सा सिंपल सा तरीका है जिसे याद किया जा सकता है अगर 100 वर्ष का गैप दिया है तो उसमें कितने विशम दिन होंगे 5, ठीक है, 100 वर्ष का गैप दिया है, तो विशम दिनों की संख्या होगी 5, 200 वर्ष का यदि गैप यहाँ पर दिया है, विशम दिनों की संख्या होगी 3, यहाँ पर गैप 300 वर्षों का दिया हुआ है, तो विशम दिन कितने होंगे 1, और अगर 400 वर्षों का यहा नीचे से अगर आप उपर देखें तो भी देख सकते हैं 0, 1, 3 और 5 यानि कि 400, 300, 200 और 100 या आप इधर से 5, 3, 1, 0 तो ऐसे आप अगर इनको याद कर लें तो मान लीजे 400, 500, 300 इन वर्षों का दिया हुआ है तो हम विशन दिनों की संख्या डारेक्ट यहां पर निकाल सकते हैं तो इंपोर्टेंट है इससे संबंद्य प्रशनकसर पूछे ही जाते हैं अगले क्रम में और अगले वीडियो में और कंटीन्यू करेंगे इसे तब तक के लिए फिलहाल इतना ही और प्रेक्टिस करते रहेगा जल्दी मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में लगतार साथ ब बने रहने के लिए हमारा साथ अभी तक प्लेटफॉर्म पर इस यूट्यूब के निभाने के लिए आप सभी का एक बार फिर बहुत-बहुत-बहुत धन्यवाद कुछ नए क्रम है जिन क्रमों को लेकर आते जाएंगे और योजनाय रचनाय आपको क्या हमने बनाई है वो अगली वीडियो में आपसे डिस्कस करेंगे तब तक के लिए आप सभी का बहुत-बहुत-बहुत धन्यवाद